किरंदेवी जी को आएं और सम्मानित करें जोड़दार दानिया अब मैं माने जिलादिकारी महदे से निविदन करूँआ कि अपने विचार भी हम लोगों के सामने रखें बड़े हर्ष और गौरव का विशेह है कि आज मैं यहां एक ऐसी नारी को सम्मानित करने आया हूँ जो इस जिले में इस गाउं में एक विकास की किरन बन कर आई है जिनोंने यहां नारी को शक्ति परदान की है और विकास में आ रही अर्चनों को दूर किया है औरतों में बेटियों में और व्रद्धों में एक विश्वास पैदा किया है और जीने के एक बहुत ही शांदार और सकारात्मत तरीके को सामने रखा है सक्चाई की ताकत और आत्म विश्वास की ताकत से लोगों को और हमको रूबरू कराया है और मुझे इस बात की खुशी है कि ये सब मेरे जिले में मेरे जिलादीकारी रहते हुआ है और मैं इस देवी के कारियों का गवा भी हूँ और कहीं न कहीं इसमें सायक भी रहा हूँ और आज उनका प्रसंशक भी हूँ और मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि प्रत्येक जिले में अगर एक किरण हो और एक ऐसी नारी हो तो उस जिले के विकास को कोई नहीं रोग सकता और अंत में मैं शुब कामनाई देता हूँ उस परिवार को और इस गाओं को जिसकी ये बहु है और नमन करूँगा उन माता पिता को जिन्होंने इनको जनम दिया और ऐसे संसकार दिये धन्यवाद जै भारत जै नारी शक्ति मैं निवेदन करता हूँ श्रीमती किरन देवी से कि वो यहाँ आए और अपना सम्मान ग्रहन करें किरन दोने इस बहुप कि अपना खआं किराम देवेश अब मैं किसान उज्जुला प्लांटेशन उत्तर प्रदेश के स्थाने देशा तुरी सीपी सिंग्जी से निवेदन करूगा कि वो आएं स्रीमतिक करन्देवी जी को सम्मानित करें जोर दार दानिया अब मैं करन्देवी जी से भी निवेदन करूगा कि वो आएं और अपने विचार रखें किराम देवेश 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 कर चलाओ टो बभे मलोड़ दीत किना अरे इसने तो मूँ भी ना ढख राख या फिर मैं घुंगट कैसे खोल लूँ आ मुझे लगे या मेरते पहले ही तैयार बैठी है कहीं मैं ही तो लेट ना हो रा या तो रेडी एक दम ये क्या कर रहे हैं आप क्या बत्तमीजी है ये बत्तमीजी मन ने कौन सी बत्तमीजी कर दी भई तू मेरी बहु है मैं बड़ा गली मैं किसी को छेड रहा हूँ पर ये क्या तरीका है पहले हमें एक दुसरे से बात चीत करने चाहिए कम से कम एक दुसरे से जान पेचान तो कर ले जान पेचान? अरे जान पेचान हो राखी है जबी तो ब्या होया है ब्या हमारे परिवार वालों के मर्जी से हुआ है उनकी पेचान से हुआ है हमें भी तो एक दुसरे को जानना चाहिए हमारी होबीज क्या है हगीज? अरे मैंने तो सुना हगीज बगीज जब बच्चा हो जब जरूत पड़े तू पहले हगीज मांग रही है कुछ होन तो दे पहले हगीज नहीं होबी आदतें पसंद ना पसंद अरे तू पसंद है जबी तो भ्या हुआ है पहले तो आप मुझसे तू करके बात मत कीजिए तू ना कहूं तो और के कहूं? अरे तू मेरी बहु है और बहु तो तो ऐसे ही बोला जावे ये क्या मतलब हुआ कि ऐसे ही बोला जाता है पत्मी अरधांगी नहीं होती है उसके इज़त करने चाहिए अरे तो इज़त करने का ये मतलब थोड़ी है के मैं तुझे चाची ताई कहन लग जाऊँगा कहूआ तो भहुई हाँ जब कोई बच्चा बच्चा हो जागा जब मैं तोड़ा ओठाल बोल ले करूआ अक टिलू की मम्मी के बनाया है हे भगवान अरे छोड़ भगवान भगवान भोटेम बरबाद हो लिया तू आजा ये क्या पागलपन है आजा आजा के अलावा और पे तो बहुत सारी बाते होती है अरे और की बात करनी है जबते तो हम बात ही कर रहे है तू बतूनची दिखे मुझे लगे हमें पहले एक दूसरे से अच्छे से परिचे तो कर लेना चाहिए अच्छा अर देख मेरा नाम विकास है और मैं हरपाल का लोंडा हूँ और तेरते अभी ब्यावयार तेरा आदमी हूँ और तू रमे इसकी छोरी है बता और के परिचे हो देखिए परिचे में सबसे पहले अपना नाम लिया जाता है और पिताजी के नाम के आगे श्री लगाया जाता है अरे बाबा श्री भी लग जगा ये काम तो बाद में भी हो जागे पहले वो काम तो करो जिसकी निया भ्या होया है शादी सिर्फ उसी काम के लिए नहीं होती है शादी तो दो लोगों और दो परिवारों का पवित्र बंधन होता है जिसमें दो परिवार एक दूसरे के सगे संबंदी बनते हैं दो लोग जीवन में एक साथ चलने के लिए हमेशा तयार रहते हैं पर तू एक होन का दे रही है मैं तो इतनी देर ते एक होना चाह रहा हूँ देखिये हमने पढ़ाई इसली नहीं की कि हम मुर्खों और जाहिलों की तरह अपने जीवन को जीए और हमारे आसपास हो रहे गलत कारियों का हम विरोद भी ना करे उन्हीं ठीक भी ना करे विकास बेटा सो जा और ना पहली रात में इसमें दो लग जाँगे देख मैं सो रहा हूँ तेरा यू लेक्चर खतम हो जा तो बता दिये अजीब इंसान है बेटी कौन जा रही है माची कुछ काम कर लूँ माची अब आप बैठो काम मैं करूँगे बहुतों मुझे कुछ जादे चलार लग रही है कहां से शुरू करूँ हम यहां से शुरू करते हूं हां भाई दुल्ले राजा रात पूरी राज जागरन रहा होगा जागरन अरे सुहाना सफर अरे देख नहीं रहे चेहरे पर ठकान साफ साफ दिखाई दे रही है अरे भाई रात केके हुआ हमें भी कुछ बता दे अरे भाई रात तेरी सुहाग रात थी बता तो कुकर कुकर रहा हिसाब किताब रह बतानी ना चारा हम भी पूछ के छोड़ेंगे पूरी रात ना सोन दियोगी हाँ तू भी देख लेता के सोन ना दियोगी रह हमें तो तू ही बता दे बजनु मानिये देख ही लिया आओगा के के होया अरे होना के था, कदी के पसंद ना पसंद बताओ, और बता दी तो मुझसे भी पूछो, और हाँ, तू कह दी तो आप तो हमारी बेज़ जती कर रहे हैं और भाई फेर उसे के कहना पड़ेगा? आप? हैं आप? बहु को भी आप कहेंगे तो बड़े सरम की बात है यार अरे हाँ, हम कहेंगे आप, हमने कर दी अपने बाप को तो आप कहीना आए, जादे करेगी तो दो लगा दूँआ, मैं तो रात ही लगा देता, पर मका चल नही नही आई है भाई हमें भी आप ही कहनी पड़ेगी, हमसे ना आजा थारे घरो मा, कैसे बेठी है? नुई बेठी हूं बेठा, इतेरी बहु काम करनी न देरी, आप ही करती फिर है, यह गाम की ओरत मूँ देखना आ रही है मानी नीरी मेरी तो, मन न तो भतेरी समझा ली बड़ी पागल है, चल तू रोट्टी ले आप कि क्या कर रहे हैं आप? भैस की धार काड रहा हूं, दिखता न रोट्टी खा रहा हूं तो हाथ तो धोलीजे मेरे हाथ बिल्कुल साफ हैं, देख कोई बात नहीं है, फिर भी हाथ धोलीजे जब साफ है तो क्यो धोलूं? क्योंकि हमारे हाथों में, छटचohटे किटांणों होते हैं, जो हमें जिखाई नहीं देते और खाने के साफ हमारे पेट में चले जाते हैं, जिस से इनसान बिमार हो जाता है पहले तो होये ना, तेरे आने ते हो जांगे किटांणूं देखिए सामी, मारी भैस बन्दुरी है, ये तो कभी ना खांवेते पहले हाथ दूती, ना खाने के बाद हाथ दूती, ये तो ना होती बिमार बिल्कुल सही बात है, लेकिन उससे खाना हाथ से तो नहीं खाना पड़ता और उसकी साफ सफाई का ख्याल इंसान को ही रखना पड़ता है वे तो देखें भाई गोबर करें भाई मुथते हैं हाँ ठीक है पर आप हाथ धूली जी, पुदी के पिता जी भी तो हाथ धूले हाँ जबी तो बिमार पड़े रहें तीसरे दिन, कदी जुखाम, कदी नजला, कदी खासी अरे हमारे खासे जुखाम तो उमरते हैं, अब तक तो हाथ ना धोय, बवगे कहने से धूले बड़ी आफ़त है भई लाओ भई एक ग्लास पाणी लिया पर पानी अब खाने के साथ मत पीना तो कद पीना पानी? कम से कम एक घंटे बाद अब पानी भी हम इसते बूझ के पीऊंगे के? तू देख, कैसे पीना है? या डाक्टर नी है के जो हर बात या बताओगी यू कि बताओगी हम बताओंगे क्या करना है इस घर में देखो जी आप ठीक ना है एक दिन आई कुई है सारा काम करती फिरह है और मने करने से मान रही नहीं और देखो कैसे चबड़ चबड़ बोल रही है सही बात है दो चार दिन अराम ते बैठती जो काम करने के वे तो करना रही मास्टर नहीं बढ़ रही है कौन से काम अब आप कहाँ चले अब कहीं जाओ भी ना मैं चले जाना पर मेरे साथ कुछ काम तो करा दो काम मेरी मान ने तो कदी मेरे पकरवाया नहीं तू पहले दिन ही करवान लगी ठीक है माजी ने नहीं कराया हुबा तो कोई बात नहीं लेकिन अब तो आप अपने जिम्मेदारी समझो ए बहुत से जान दे कौण सा काम हो समय करवा लूँगे माजी कुछ भारे समान है वो उठवा देंगे अपने प्रिया के संग मेल के धर्थी अंबरसी अपने पिया के संग मेरे के रदिया सा ऐसी हर प्रेम लहय में गुड़गो तेखाऊ ओरे साखेरी बारी जाऊ ओरे साखेरी लग गई लाग प्रिया के मेरे मन में सया किये मेरे मन में बारी बारी जाओ सास ससुर संग बढ़ के बिटिया जैसी जेट जिठाणी संग बढ़ के बहना जैसी हेरे पावन मन से घर को स्वर्ग बनाओ रे सखेर वारी जाओ रे सखेर लग गई लाग पिया कि मेरे मन में सया कि मेरे मन में बारी बारी जाओ अपनी ननद संग मेल के गंगा जम नासी अपनी ननद संग मेल के गंगा जम नासी फिर सब रिष्टों को दिल से निभाओ रे सखेर वारी जाओ रे सखेर लग गई लाग पिया कि मेरे मन में सया कि मेरे मन में वारी वारी जाओ बड़े से घर में मैं तो बड़के बेटिया कि क्यारे से घर में प्लीज मैं बहुत अब यह मुझे सोने दो यार अच्छा भ्याओ या भ्याज ऐसी तो कोई बात ही ना मेरी गेल तो काम करवा रही वा तेरे पैर हाँ भई बिया के बाद तो काम करने इपने काम? अरे जो काम सबते पहला होना चीए था उसको तो जिकरीनी आन दे रही वा यार बुरा मत मानी है पर हमें तो ऐसे लग है जैसे उसके किसी और से चैटिंग हो चाही क्या रहा बई आज कल ऐसा भी हो सके के पता अरे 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 अब यहां से क्यूं आ रहे हैं यह पर टूर जाएंगे फिस दो मिनट का रस्ता है आप वहां से आ जाते हाँ आ जांगे और यह क्या कर रहे हैं आप के कर रहा हूं यह उठाईए यहां से और कहां गेर हूं फिर यह उदर डाल के आओ डस्बीन में चाही उठाईए आपके घर माचा के हादों के आईए उदर साफ सुत्रे हादों को भी दुआवे कोई बात है यहां और अगर आपको पानी पीना हो तो पीने का पानी वह मटके में रखा है अब आप कहां चले? मैं जा रहा हूं धनपाल के चोत्रे पर TASKhell रहाँ TAS बात में खिलना पहले मेरे साथ कुछ काम करा दो अरे काम कल करवा तो दिया सारा अब की है? अरे कल का काम अलग था आज अलग है आज की है? आज हम बाहर के सफाई करेंगे सफाई देखिए सफाई कितनी हो तो रही है या घर के सफाई के सांस सथ बाहर की सफाई भी बहुत जरूरी है अरे घर की बहुत है बस रहन दे तू देखिए आप हमारी बात तो सुनते नहीं है कम से कम परधान मंतरी जी की तो सुन लिजी परधान मंतरी की हम क्यों सुना जब वो महारी नी सुनता हिसाब बराबर परधान मंतरी जी ने सच्छता अभियान चलाया है जिसके लिए वो खुछ सड़कों पे उतरे हैं ज़ाड़ू लेकर अरे ये नेता पबलिक का बेगुब बनावे हैं समझगी ना कोई जड़ू अड़ू लेकर ने उतरता वो ऐसे नेता नहीं है उससच में बहुत अच्छे नेता है सफाई पे पूरा ध्यान रखते हैं तू रिष्टेदार है के परधान मंतरी की मैं रिष्टेदार हूँ आप धारी ने भी लगवाई के कधि छाड़ू धारे पहbn है आरे हमारी ने तो अंतली पै qa bhi tis तो ओ यह माष्टर मेड़ू मेरे क्ँआ में हालनी जरूरी झी कह भाया ई thingyus अ्पने अपने कर्मों का फल और सबीनी बहतना पड़े जा बेटा जा जा जाड़ू लगा बहु खड़ी देख रही है जा मैं उधर साफ कर लेते हूं आप ये कर लिजे कि अरे क्या हो रहा हूं कि फोक रहा है जब नहीं नहीं बहु आ गया है दो चार दिन चमक दिखाई करें अरे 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 बाई यू के हो रहा है अरे के चल रहा विकास भाई सुच्था बियान चल रहा दिखता ना बाई अगर भ्यां के बाद ऐसी हालत हो जाएगी मैं तो फिर प्वाराई रहनूंगा अरे इसे देखका तो मेरे भी कुपकपी चड़े है उस रात वाले ब्यान का के रहा अरे उसका तो मेडम जिकरी नियान देरी फिर कैसे बनेगी बाद कैसे के बनती आज ज़्यादे टेटे करी तो दो लगा दू हमें हाँ अरे क्ये खुसर खुसर कर रहे हो क्या ची कुछ ना हम तो इसे बुलान आए थी अरे इचोखा काम कर रहा है तुम जाकर ताची खेलोगे है जब कर मेरे खरमाई है जुद्न की पढ़ात करकर रग दी माची के लड़ाई से कहा हो रही है कौन दो लड़ाई तम से बंदर चलो बतेरी ओड़ी सपाई यू जग्गा होगा अपनी बहुत फीट रहोगा तू के ले उनसा लेकिन माची क्यों उत उसका रोज का काम है भाई इसने भी जीवन नरग बना रख लाज पवू का लेकिन उससे कोई रोक तक je नुहें लेकिन हमाρα समाझ किसलिये है हिदो अब रोख तू जया भी उसे अ पर आपी गालि देग बंदेगा जान देना जितनी तह जारिये उतनी जल्दी उल्टी भी आओगी सालीक के मिनी तुहस्तना मैंने इतनी बार कह दिया जुथी पैर में यूची लगती है वह जान दे दुरघटना मेरा बालक मेरी बहू मारूँ या जो करूँ मेरी मरई जी चलिये यहात है, नही नहीं आया है, शरम कर रहा हूं क्या शर्म कर रहे हो तो, शर्म है तुमारे अंदर ओ चाचा, ले जा अपनी बहु को ओ कुसम, तमाल अपनी बहु को, माल अपनी बहु को महले घर का जगड़ा में टाम नालाव है किसे भी तरीके की हिंसा किसे भी तरीके का जुल किसी का निजी मामला नहीं हो सकता और आप जैसे लोग ऐसी बेतुक की दलिल दे कर कभी किसी बेबस नारी पर या तो घरे लोग इंसा करते हैं या फिर कभी कुछ और करते हैं फिर हम क्यों इस समाज का हिस्सा है कि यहाँ पर हो रहा अत्सिया चार जब किसी का नीजी मामला हो सकता है। और आप, आप क्यों सहन कर रही हैं इनके जुल। मर्द है मेरा, इससे जादे क्ये कर सकता है। पिटेगा तो पिट लूँगी इससे जादे क्ये कर सके औरत एक औरत फिर्फ एक औरत जो चाहे कर सकती है औरत आद्मी से पिटने के लिए नहीं होती है वो उसकी जीवन में भागीदार, हिस्सेदार और बराबर की हगदार होती है जब औरत घर को संभाल सकती है तो वो समय आने पर इंद्रा गांधी मन कर बेश को भी संभाल सकती है अपनी ताकत को पहचानो ए बहु नहीं नहीं बात ना बतावे यो पाट अपनी सास को जाके पढ़ा ये मेरी बहु है मैं तो इसे मारूंगा देखे तू के करेगी मेरे सामने तूमी से छू कर तो दिखाओ क्या क कर लेगी तू हमारे सम्विधान में एक औरत को कई सारे अधिकार दिये गये जो आज कर रहे है ना उसके लिए धारा 319 के तहर्स आपको जेल भी हो सकती है औरत की बेज़ती करना उस पे जूटे आरोप लगाना उसके लिए धारा 499 जिसके लिए दो साल तक की सजर है बहे अगली बार ये तुम पर लगवावी दोंगी तुझे के जरूत ही दूसरान की लड़ाई में जाने की? माजी और कोई भी हो किसे की भी हो हमें उस पे होरे अत्याचार का विरोत करना चाहिए बस बस सुन लिदेरी किसी की लड़ाई में जाने की जरूत नहीं और घर मेरा यासे जैसे बहो भेटी रह करें आगी समझ मा अरे वो अपने घर में कुछ भी करें हमें क्या मतलब है? देखो न उसकी माना चार बात और हमें सुना दी जो पिटरी हो तो कुछ कह रही नहीं यू खामाखा पंगा ले रही है मा जी तो क्या करें? उन्हें वही सब सिखाए गया है वो पिचारी तो अनपर है कानून भी नहीं जानती अरे तू कानून के चक्कर में जादे मत पढ़े? देखो जुन करने वाले से बड़ा पाप का भागी जारी होता है जुन सहन करने वाला और जुन होते देखने वाला उससे भी भड़ा तो तू हमें पढ़ाना आई है के? मैं पढ़ाना नहीं रही देखो हम सामाजिक प्राणी हैं हम सामाजब्रा प्राणी क्यों है ताकि हम एक दूसरे के सुक्तुफ में काम आ सकें और अगर एक औरत होके में एक औरत के हकिने नहीं लड़ सकती फिर तो लानत है मेरे औरत होने पर भाई हमारी तबस की है नस से जुबान लड़ाने हमें पता नहीं है कि इसकी इतनी जुबान चले भाई या के कह वे मेरी तो कुछ समझ में आता नी मारे में ना इतना दिमाग आप यहां क्यों बैठें सोना नहीं है क्या हाँ आज आँगा मैं बस सोना ही तो है मैं जानती हूँ आप दिन वाली बास से नाराज है पर आप ही बताए कि किसी पर होड़ा हात ते अचार देखकर कैसे चुप रहे जाए और वैसे भी हमारे अधिकारों के साथ हमें अपने कर्टब्यों का भी तो ध्यान डखना चाहिए तेरे सब कर्टब पडोसियों की नियाई है क्यों क्या मैं कभी अपने घर के कामों से पीछे हटी हूँ आप ही बताएए लो भई कर लो बात इस तो अच्छा चलो अब उठो और अंदर चलो दूद पिलो आ जाओंगा मैं करना के बस सोना ही तो है हाँ सोना ही तो है अच्छा किस बात पर कौन सी धारा लगे तरने यही बात सिख्की है कि यह कुछ और भी सिख्या है आपको क्या लगता है मुझे और कुछ नहीं पता चलो अब अब जल्दी से खड़े हो जाओ और अंदर चलो अब जल्दी है बस सोना ही तो है बस सोना ही नहीं है और भी कुछ है है हाँ आपको क्या लगता है? मैं आपको प्यार नहीं करती? या फिर मुझे आपकी प्यार की ज़रूरत नहीं? चलो, अब चल दी से खड़े हो जाओ और अंदर चलो कोई धारवारा तो ना लग जागी? आप मेरे पते हैं, आपकी मेरे उपर और मेरे आपके उपर, कुछ हग भी तो है? ए भगवान, तने सुनी तो पर थोड़ा लेट कैसे लंगडा रही है? जानवरो आप अच्छा? हाँ भगवान, इस भगव को इसके घर मिला के लाना क्यो? अरे भगवान, अरे भगवान, ये रीत रिवाज है ठीक है, ठीक है, ठीयार हो जाए, बस में आरहाँ पापाजी पापाजी, नमस्ते अखुछ नहीं बेटा पापाजी, ये लेजी अच्छा? अच्छा? नमस्ते बेटे क्या हो अच्छा, बेटे, मैं ये देखते है, मारी चोरी बदल दो नागी मामी जी, मैं कभी नहीं बदल सकते मैं हमेशा वैसे ही रहूँगी जैसा मुझी मेरे पापा ने बनाए बेटे, मारी चोरी कुछ नियम कानूल वाली हैं पर अच्छा मत होईयों, पर दिल की बहुत अच्छी है अच्छा चलो अंदर भी चलो, हाओ बेटा जीति रहो, जीति रहो आहा, राम राम पिता जी तीक है सब भई? जीति रहा, बनी रहा दूद्धो नाव पूता फलो चलंदर इसका मुरे में आप यहां गन्ना चूस रहे हैं तो यह छोगते किसी तसले या टोकरे में डाल देते यहां गड़ी में भी? रह हां तो पड़े रहन दे बाहर की सफाई भी बहुत जरूरी होती है आप उठाईए ने और तसले में डालके आए चल मैं उठा दूँआ उठा दूँगा नहीं अभी उठाईए चल ठीक है आज तु कुछ भी उठवा ले अरे भाई यु तो इभी भी तसले इठा रहा अरे भाई अभी तो शूक अई दीख्या के रहा पेस्टी भी हुई या भी दारे चल लिए देखनी रहे मेडम लंगडार यह अच्छा तो यह बात है आज़र दीदी आजर दीदी आजर दीदी जब हम इनके पास है तो यह हमारा कट भी बनता है कि हम इने लेके चलेंगे आए नशी आए तो आए तो आए आए चलेंगे आए जिए चलें जाए तो है जाए अएजर आए पराधया है इतना खर्चा होगा कहां से होगा आसा के पती कौन है जी मैं हूँ लड़ु मंगाली जी लचमी आईए बेटी हुई आपके धर ठीके छोरी के होने में पत्टु खिलाई जामें के क्यों नहीं दाई जी थैंक यू डॉक्टर आशा दीदी और बच्चा कैसा है दोना प्ठीक है बच्चा कमजोर है मा में खोन के कमी है और दोनों का खाने पेने का धियान रखे पताना कौन से करण महारे आ गया है जो महारे छोरी हुई ताई जी छोरा छोरी में कोई फर्क नहीं है आज कैसे फरक नहीं पड़ता, सिर से लेके पाँ तक फरक ही फरक है, अलो जग्गा, जाकर छोरी के अलाक होड़ता है, जी वनवर के बोश से बचना चाहता है बस करो आप, आप मुझसे बड़ी है, मुझे शर्माती है आप कैसी सोच पर दूसरों के मामलों में नेतागीरी करनी अलग बात है, जब खुद के छोरी होगी तो पता चर जागा ताईची, अगर मुझे लड़की हुई ना, तो मुझे ज़्यादा खुशी होगी, आप देख ले ना, आप भी यहीं और मैं भी यहीं थारा होगी तुम घुजो लियो, हमें ना बिल्कुल भी छोरी होने से खुशी, अरे भीया, खुशी हो या गम हो, थारा छोरी होगी तम जानो और थारा काम जाने, चल भई, महारा काम हो लिया, खतम, चल अगर बेटी ही नहीं होगी, तो अब्दुलकलाम, नरेंद्र सिंग कहां से पैदा होंगे, वो बेटी आई हैं, जो आज भी देशों में जाके हमारे देश का नाम रोशन कर रही है, साशी मलिक, पीवी सिंदु, गीता बवीता, साइना नहवार, और किरन बेबी, और अगर उस बच्ची को कुछ हुआ न, तो आप लोगों की से पालिये, उसे मारिये मत, क्या पता कलको, वो बड़ी होकर कलपना चावला, क्या मैरिकॉम बन जाए, बेटी बचाओ, पेटी पढ़ाओ, आज यही हमारे देश की जरूरत है आए अरान से चला ले, अरे तुझे पता है न, मैं तो ऐसे ही चराय करूँ, पता तो है पर रास्ता भी तो खराब है, भाई सर्तारी भी तो कुछ काश पर गेंगे, अरे भाई, सरकार किसी की भी आओ, तारे एक से हैं, ये बोट मांगन तो आवे, खेर दिखाई भी ना देते ये भाई बात है न, सोलाने सच कही है अरे बात तो सही है, अरे मारे देश के नेता काम करते न, तो मारा देश आज अमेरिका से भी आग्या होता आप लोग जब देखो सरकार को दोस देते हैं, आप लोग खुद क्या करते हो कभी सोचा हैं आपने आपके देश के लिए क्या करता भी होने चाहिए, कभी ध्यान दिया है आप लोगोंने जब बोर्ट डलते हैं, सरकार चुनी जाती है, तो देश के लिए क्या जरूरी है, क्या नहीं है कभी ध्यान दिया है, आप लोग कभी धर्म के लिए, कभी पैसों के लिए, तो कभी दारू के लिए बोर्ट देते हैं बस अरे यही तो दो चार दिने मोज लेने के इन पर रोक लगा दे शर्व नहीं आती आपको ऐसी बात बोलते हुए ऐसी घडिया सोची तो हमारे देश को पीछे लेके जा रही है और इसी सोच के कारण गलब लोग आके आते जा रहे अच्छा इसी स्कूल के बच्चे ऐसे क्यों गूम रहे हाँ इने मत गूमन दे कोई धारा बता दे इने भी इस्कूल का नल खराब हो रहा है बालत आओ इस्वर के घेर में पानी पिना है प्रधान जी को नल ठीक कराना चाहिए उन्हें कोई कुछ बोलता क्यों नहीं तू बोल दे जाके हाँ मैं ही बोल कर आऊँगी या फिर आप और हम क्यों बोल लेंगेтив इनके बच्चे पड़ें है वे अपना आप बोल लेंगे यह उनकी जिम्मेदारी नहीं जिनके बच्चे पड़ते हैं यह हम सब्सक्री समुक्ष metro क्या ऐसी सोचला कि हमारा दे चायेगा помог मैं जोशल मैं आहाई कि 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 यहाँ नहाँ पुटाब रधा हुआ! कि अबटेंगा हुआ! पर शरफ प्रफ ते हम कि अरया हुआ! माजी, किसी के सहायता करना क्या गलत काम होता है? आज के टाम में कोई भलाई न देता है? देखे ना मुडिया कैसे उल्टी सुद्धी बोल रही थी कौन क्या बोलता है हमें ये नहीं देखना है हमें सिर्फ अपना काम करना है हमने दनु जानी क्या पड़ी लिख की बहुआ वेगी अरगर कुछी मालेगी तु तो पूरा गाम कुछी मालती फिर है माजी मुझे मेरे माबापने सही को सही और गलत को गलत कहना सिखाया है दूसरों की सहाइदा करना सिखाया है उनके दुखदर्द में काम आना सिखाया है और मैं बस वही कर रही हूँ मुझे ना पता तेरे माबापने के सिखाया अच्छी हां, हमारी तो बस किया ना तेर से जुबाल लड़ानी अरे भाई, आज तक इस गाम में मारे सामने कोई लड़की नी बोली और या, हमें पाठ पढ़ा के चली गई भाई, मुझे तो चालू पुर्जा लगे अरे पहली रात विकास को आज भी निलगाने दिया अच्छी हां, रिंकु को तो अपने पाज में ठालिया अरे मेरे तो कई बर चुक्ती काटी, चुक्ती अरे जब तेरा जुगाड हो जाना भाई, तो हाथ पैर हमारे भी दिलवा दिये इस बहती गंगा में अरे मुझा आजगा कते ही खड़ा पीशे खड़ा अरे महीं हमारे बिजली ना आरी आज बिजली ना आरी क्यों? औरो के आरी है? कदी भाग रही हो सब के आरी है महीं हमारे ना आरी मैंने तार हटा दिया है इसले बिजली नहीं आरी है तार अटा दिया? क्यों? अरे, जब हमारे मीटर लगा है, तो हम मीटर ते बिजली जलाएंगे. मीटर ते कितना बिल आओगा, पता तुझे, तेरा बाप भरेगा. मेरा बाप क्यों भरेगा? आप भरेंगे. माजी, अगर हम बिल नहीं दे सकते न, तो हम बिना बिजली देएंगे. लेकिन हम चोरी की बिजली नहीं जलाएंगे. तू पागल है के, सब जड़ाम है, हम न जड़ाऊंगे तो की हो जगा? जैसा सब करते हैं, वैसा ही हम करेंगे. अगर हम दूसरों को सुधारने के बचाए, खुच को सुधारे न, तो सब सुधार जाएंगे. कर लो इस मूरक का क्या करो, ऐसी पागल तुमने याई देखी है, जो फिरी के पैसे दिवान मंडरी है? मा जी ये फ्री के चीज नहीं है, सरकार इसके लिए करोड़ो और्बो रुपया खर्च करती है, अगर सब फ्री के बिजली चलाएंगे, तो सरकार कब तक बिजली देगी? भाई हम मैं तो पता न, तू के चावे है, ऐसी अकल किस काम की जो अपना ही नुकसान करे है? सुनो, सुना, आज आपको प्रधान जी के यहां जाना है अभी, क्यों प्रधान का भी तार हटा काना के? वो सडक और स्कूल का नल खराब है, उसको ठीक कराना है, उसके लिए बोल कराना है अरे वे, उनका काम है, वे अपने आप करा देंगे, हम क्यों नेता बन रहे हैं? हाँ हाँ, ये उनका ही काम है, इसलिए तो बोल रही हूं, आप जाके उनको बोल कराईए जाईए अब बढ़िया चलदा, वजल वजल सब ठीक है, बहुत बढ़िया, और भाई तेरी, बिल्कुल बिल्कुल सब बढ़िया, अरे बस नुई जीता रहेगा राम्राम जी, राम्राम भाई भाई, बाई विकास तुदो कमी दिखाई देतना तुदो चुनाओं मेह दिखाई दे वा है प्रधान जी, चुनाओं मह दो बहुत जोड लगाते, बहुत जूनाम मह बहुत महिनत करे नाकों प्रधान जी जब से इसकाब्या होया यो तो घर हो रहा है बाहर का काम तो इसकी पवु देख्खा है ताओ तुझे सुद्धी साध्धी ताई मिल रही है अभी तुझे पता ना मैं कोण सी तोब समाल रहा हूँ जिस दिन उसके एड़े में आगया ना पता चल जागा तुझे बाई सुना तो हमने भी बहुत कुछ है पर चल छोड़ तू बता परधान जी गाम की सड़क खराब हो रही है और इसकूल का नड़ खराब हो रहा है अच्छा तो तो तम उन्हें बनवा दो बाई इस बात की सुकर तो हमें तेरे से ज़्यादा पर क्या करूं फिच्छे त अब तो तुमने मुझे पर्धान बनाया हाँ यू बात तो है पर्दान जी चलो ठीक है परधान जी अब मैं चलता हूँ राम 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 राम, अरे यू कब ते सड़कों की फिकर करने लग जिया बताई तो परधान जी या पिकर इसकी नहीं है किसी और की है इह ये क्या कर रहे हैं आप मैं आप से पूछ रही हूँ क्या कर रहे हो ये थारे को दिखाएं दे तो तार के रहे हूँ मैं आप बिजली के चोरी कर रहे हैं हमें चोर बता रही है 25 बी की जमीन है बाहर है हम क्यों चोरी कर रहे है कटिया डालके बिजली जलाना चोरी ही होती है कटिया डालके सहरा काउ जला रहा तुझे बस हमी चोर दिखाय दे रहे हैं चार दिन की आई बहू हमें चोर बता रही है थारे गिनाय कटिया पहले न रोक ले सबसे पहले मैंने अपना ही तार हटाया है उसके बाद ही आपको बोला है ठीक कर आपना उतार लिया दूसरों को क्यों प्देश रही है अरे सुनो कहा जा रहे हो ये कटिया हटाओ पहले ना उतारता ऐसी जरेगी माईजा इक तो जिस पर उकर रोग लो आप कटिया उतारते हैं या फिर मैं पुलिस को फोन करूँ तू कोन है पुलिस को बलाने वाली ठारा कुछ ठालिया मैंने सरकारी किसी भी चीज की चोरी करना जुर्म होता है फिर तू सरकार है के सरकार जाने है हम जाने बोट देरकान नेताव को हम तो नो ही जलावेंगे ठीक है, तो मैं अभी पुलिस को फोन करके बुलाती हूँ अरे आप के ने राड़ा बो दिया यूँ? क्यों क्या हुआ? तू सत्वा ते क्यों लड़ रही थी? देखिये, मैं सबसे पहले आपको ये बता दू, मेरा काम किसी से लड़ने का नहीं है तो फिर के हो रहा था, वा? वो हमारा पड़ो से बिजली जोरी कर रहा था, बस मैं उसे समझा रही थी अरे बिजली का तारी तो गेर रहा होगा, तेरा तो कुछ ना बिगाड रहा था? आप लोग समझते क्यूं नहीं है बिजली जोरी करना सरकार का नुकसान करना होता है अरे तो सरकार का नुकसान ना हो इसकी सारी जुम्मेदारी तेरी है के मेरी नहीं है हम सब की है हमें समझना चाहिए ये देश का नुकसान है अरे यार अपना वाला तो होना रहा तो देश का बला करने की रहनी दे जाद है माश्टर निमत बढ़े तुझे तो जो बोलना है बोल देवे समाज में हमें बैटना पड़े फिर ये बात हमें छह़रनी पड़े मैं क्या कभी किसी को गलत बात बोलती हूं मैं तो वही बात बोलती हूँ जो सही है अरे बाबा तू हमें माफ कर दे तू अपनी अच्छी बात किसी को भी मत बताए कर रहे कोई ना सुनना चाहता आज कर लिए बात और जादे सोकन है बात करने का तो तू अपने बाब के हाँ चली जा अरे भाई विकास है के परदान जी हाँ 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 है आजाओ परदान जी राम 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 भाई राम राम तेरी दस्वार राम राम अरत अमने सद्वा कैसे परशान कर रखा तेरी वो कुलिस उपला रहे कही है मैं बताती हूँ ये कटिया डाल कर बिजली जलाते हैं, जो की कानोनी अपराद है कोई बात ना बहु जलान दे कटिया डाल कर बिजली जलाने वाला यो किल आई थोड़ी जला रहा, सारा गाम जला रहा हाँ अरी आई बात तो प्रधान जी मैं इसे समझा रहा हूँ अगर सारा गाम जला रहा है अगर सारा गाम जला रहा है तो प्रधान जी आप उसे रोखिए आप प्रधान हैं जिम्वेदार हैं अरी बहु ये सब अपने ही तो हैं जला लें दे, जब तक मैं बैठा इनका जितना बला हो जान दे यह क्या कह रहे हैं आप, आप इने चोरी सिखा रहे हैं और देश का नुकसान कर रहे हैं आप जैसे लोगों के कारण ही तो देश का भटा बैचता जा रहा हैं और देश में भेष्टा चार बढ़ता जा रहा है के बकरी है तु, यह परदान जी है मारे, इज़दार आदमी है तु इन तर बोल कैसे रही है पर अब तुम ही देख लो भाई, मैं तो इस गाओं का बला चाहूं सही कह रहे हैं परदान जी, जा तू बितर आप थोड़ी देर चुप रही है और सुनिये परदान जी, कि जितनी भी अवैद कटिया है न कि सब आप उतरवाएंगे वर्ना मैं आपको बता दू, विद्धु चोरी करने पर अधिनियम 2003 के तहर धारा 135 में केस दर्ज होता है और मीटर से छेड़ चाड़ करने पर 138 बी में मुकदमा चलता है तो चितनी जल्दी हो सके, ये सारी कटिया आप उतरवा दीजे वर्ना मैं पुलिस को इंफॉर्म कर दूँ देख लो भाई अब के करना इसके हिसाब से तो सब अपनी अपनी कटिया हटा लो और ना हटाते हो तो तुम्हारी मर्ची मैं तो गाओं के साथ हूँ, चलो में चलो एक बात बता, तुझे सारी चिज्जों की धारा पता तू अकील है के? हाँ, वो तो पता ही है और जो ये ना मानने, तो तू क्या करेगी? गाम का सामना करेगी? माजी, ओला पला करना इस ते अब सर्व नहीं होती अच्छी बात बताना और अपने समाज को सुधारना उससे भी अच्छी बात होती अगर ये लोग नहीं मानेंगे, तो इन्हें पकड़वाना ही पड़ेगा पहले तो मैं आपको बता दू कि इस पूरी दुनिया में मेरा और कोई घर नहीं है, सिर्फ यही है और आप सब मेरा परिवार हैं तो इस परिवार को जीन क्यों ना देरी तू? अरे यो ना जीन दे, ये तो सबका पूरा पणवार गी हमें अरे जो होगी देखा जाएँ, चल चल जब मैं नहीं डरती, तो आप लोग क्यों डरते हैं? अरे तू राणी लक्षमी बाई है, कौन है तू जो तू ना डरती और सुनो, आप भी अपना विजली का बिल जमा करके आजाओ इतनी बड़ी आप अतनी देख्यों कि किसी ने या अच्छी बववाई विकार्स की बताओ सारे गाम में कटियत रहा दिये, अब बिल भड़ते रहो हर महीने सौधरी अरपाल के छोरे के बवव को बोलने की तमीज ना ऐसी पड़ाई लिखाई से के फादा, जो कोई की लाज सरम ना पता ना केके धालाग ना वे, उसे लाज सरम बोलने की तमीज ना सही बाद, सही बाद, सही बाद कराए बिल जमा करिया या, पांच हजार रूपे लगगे और प्रधाईची ने सड़क और नलका क्या कहा? बढ़वा देंगे जब पैसे होंगे हाँ ठीक है लेकिन आप इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं? तो गुस्सा ना करूं तो तेरी आरती उतारूं एक हम ही है जिनका पूरे गाम में ड्रामा बन रहा है और वो विचारा परधान आया था समझान उसके ही पिछे पड़गी तुझे पता ना कितना दिलदार आदमी है वो आदी रात को भी खड़ा रहे त्यार मारी निया और चुनाओं में घर-घर मिठाई भी जवाव है घर-घर और दारू की तो छूट कर दे है और दारू पिलाने वाली के आप तारिफ कर रहे हैं? तो 20 लाक रूपे लगाए चुनाओं में 20 लाक वही तो बुराई की असली जड़ है जो पृतियासी चुनाओं में पैसा लगा रहा है वो बाद में पैसा कमाना भी तो चाहेगा और फिर शुरू होते हैं गलत काम पैसा कमाने के लिए और जो गाउं के विकास के लिए पैसा आता है न वो जाता है इनके तीजोरियों में और गाउं रह जाते हैं ऐसे कि अरज तुझे पता ना है बहुतेरे काम करवावे हैं वो हाँ देख तो रही हूँ ना सडके है ना खड़ंजे हैं नल खराब है स्कूल की तो इन्होंने दूर दसा कर रखे पूरे गाउं को इन्होंने गलत रहा पे लगा रखा है मुझे तो इसके रहने के लक्षन लगने रह या कि हमारे रहे होगी और नई scraping तो हमें भगा नी पड़ेंगी दिकास के लोकोछ तो कहीं ध्याज जेना है हाँ चोटा बड़्त कि सरम है इना ता भ्याज सरम है इना पडलिली के तो दे का योग हैं इना तो कती सरम ना अरे कुछ कह भी रहा है तू, मेरी हिम्मत तो ना पढ़ती उनके गरो जाने की अरे बहु ना पूरी फिलम है, रोज सीन देखने को मिले लगे तो चाल तो पर उसे बात करने के लाइक भी तो हिम्मत चाहिए रे यूई तो कह रहा हूँ मैं, जोण से का मन करें पटालो, मेरे तो बस किया नी अरे कुछ तो सोचो यारो, जुगत बिडानी पड़ेगी जुगत अरे पधान जी, बड़े-बड़े सेरोसो ने डरें, और एक औरस से डर गए अरे वो औरत नहीं है सुखी, सेरनी है सेरनी, और उसकी ताकत है, उसकी सच्चाई फिर के लाज है उसका, वोई तो सोच रहा हूँ सुखी, वोई तो सोच रहा हूँ, तुझा, विकास को लब बुला के ठीक है, मैं अभी जाता हूँ और विकास को लेकर रहाँ किस है मुझे है हां तुझे है जिकास और मैं सोच रहा हूं तुझे एक बढ़िया था ठेक का दिलवाद हो जिससे चार पैसे तेरे भी बढ़ जाए यो तम ने बहुत बढ़िया सोचा परदान जी अरे इसली लेते जो पार्टी रखी है तेरे लिए पर एक दिक्कत है कैसी दिक्कत परदान जी अरे दिक्कत या है हम तो सोच रहे तेरे भड़े की पर ऐसा नहों तेरी घरवाडी नट जा और फिर तु यार कामी न करे अरे उसकी ऐसी तैसी परदान जी मन ने उज़े समझा लिया अक मारे परदान जी बहुत बड़िया इंसान है बड़े दिल वाड़े हैं अरे नू तो मुझे तेरे पे पूरा बरोस्ता भी का परमन लगे कदी ऐसी बात नहीं है परदान जी मैं तो अब लोज में दो चार जमा देता परवाज साली धरवारा की बात करे कद ती साली पकडवाते फिर तामी छुडवाते फिरोगे अरे तू नू चिंता मत कर क्यों जोगी तेरे लिए तो मैं बैठा हूँ ना तुझे पता निये अगर गाम में सब से ज़्यादे किसी का सम्मान है ना तो वो थारागर है थारागर तेरे पिताजी कभी जम मुझे मिल जाना तो सब से पहले राम राम तेरे पिताजी को करूं मैं और यू सवारा गाम मुझे करे और मैं तेरे बाप को करूं यार यू सुगी प्रदान जी तो बहुत बड़ी आदमी हो अरे विकास तू अपने मुनाफे के पैसे ले मेरे पहले ही ले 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 अरे ले तो सारे ही ले अरे प्रदान जी थारे मारे बीच में इनकी कोई हैमियत ना है पर मुझे एक सर्मिंदगी की बात होगी कैसी सर्मिंदगी वा जो मेरी बहु है ना वा थारे सामी बोलगी बस ही आए कोई बात नहीं पड़ी लिखी एक थोड़ा बहुत तो कुछ बोल लेगी और हमें तेरे पर पूरा भरोस है तू से समझा लेगा मैं तो परदान जी किसी दिन उसे अज़ी ढंकते समझा दूमा के बात पर्दान जी बस तू से समझा दिएका मै तो उसे ऐसी समझा दूमा परदान जी अग उसके खांदान लो भी समझ में आ जगी सालिक मारे परदान जी कर आ कर बोल रही है ? कुछ माहानी न रही ? तम आ वेकूफ मान रही है ? कधी कर न जी फॉल। बताओ मारा परदान जी लेटरिन क्यों खाओगा, पैंसन क्यों खाओगा, मारा परदान जी तो दावत देवे, बड़ी बड़ी चीज खावे, मैं परदान जी उसे समझाने वाला हूँ अब, उसे मैं अच्छी राल, अच्छी राल समझाने वाला हूँ, बताओ मारे परदा बहुत बड़िया लाली क्यावे तो सही है गाम में कोई नाली नहीं खड़न जानी यू साला है तो परदान बदमासी किताब पढ़ रही है किताब कौण सी रामैन पढ़ रही होगी धाराई पढ़ रही होगी आपने शराब पी है आप पी है तो मुझे आपसे ऐसी उम्मीद नहीं था परदान जी से रास्ते और नल की पूछी आपने कोण सा रास्ता कोण सा नल स्कूल का नल और गाउं का रास्ता अच्छा हो वो तो बनवा दिया परदान जी ने रास्ता एकदम वो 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 नल अच्छा अच्छा जा देख देखके आओ ठीक है खाना लेके आओ खाओगे सुनो उठो मैं खाना लेके आती हूं सुनो अच्छा तुमसे तुमे इस पर सुभबात करूंगे कर दो कर देखके आती है गिए ओमंखगे तुमम्खभगे मैं अच्छा आग्छा कर देखके अच्छा वोगे तुमसे व मुझ्वूत कर आज़ झाल झाल अरे बेटा अरे माँ ड्रा दिया तने तो अब डर ना सीख ले अच्छा तू चाय ले आज चल ठीक है बैठ मैं ला रही है आज कहां चली गई दिखाई भी नदेरी बताओ मुझसे रात को छूट बोल रहे थे किनल भी ठीक हो गया है और रास्ता भी सही हो गया है पर यहां तो कुछ भी ठीक नहीं हुआ है अब मुझे ही प्रधान जी कहां जाना पड़ेगा वहीं जाती हूँ आजवा कहां गई कोन वाई धारा देवी मुझे ना पता बैया तू जान या उजान सारा काम घर का निम्टा के पता ना कहां चली गई कहां गई होगी जिस बव बेटी गई एक बार घर से भार पाउन लिकर जाना फेर वो रुखती न उनो तो आम है अभी सुदार ले उसे प्रोवें अरे तुछ आमत करे उसे तो मैं ऐसी सुदार ऑगई कुभी के याद रखेगी अरे हमे तो एसा लग रहा उस्तुझी सुदार देगी अरो ओडिल्मा हमें वी सुदार देगी अरे तू जाने मुझे पतना पर गई का आज, प्रधान जी जब लेटरी नहीं थी गाउं की, उनका क्या हुआ? अरे तो तुम्हारा हिस्सा भी है, उसमें मिलेगा, गद्राव मत्थ अम तो आज तक पतन चला भाई, कितनी लेटर हैं ने, कितनी ने, चल जागा प्रधान जी नमस्ते प्रधान जी मैं किरन, श्री विकास कुमार जी की पतनी हाँ हाँ मैं जानता हूँ, अरा भाई कोई कुर्शी लाई हो? कुर्शी की कोई ज़रुवत नहीं है प्रधान जी, मैं तो बस गाउं की कुछ समस्याओं में आपका ध्यान चाहती हूँ, आप उस पर ध्यान देजे देखिये वहू, गाउं की समस्याओं पर मेरी नजर आपसे ज्यादे है पर प्रधान जी, तब भी सारी समस्याओं जो की त्यों ही है देखिये ऐसा है, जैसे ही पैसा आएगा, मैं सब ठीक ठाक करा दूगा प्रधान जी, ये सारी बाते आप गाउं के भोले भाले लोगों को समझाए किजिए मुझे नहीं क्योंकि केंद्र और राज्य दोनु सरकारों से लगातार पैसा आता है और उसकी पहली किष्ट कपका आ चुकी है बहुत जानकारी है तुम्हें बिल्कुल, जब ही तो आपको कह रहे हूं कि आप काम करा दीजे अच्छा, अगर मैं कहूं मैं काम नहीं करवारा तो तू क्या कर लेगी आटी आई आटी आटी आई मतला Right To Information, सूचना का अधिकार प्रधान जी एक आटी आई लगते ही ना आपके सारे कच्छे जिप्ति खुल के सबके सामने आ जाएंगे प्रधान जे गाउं में सडकें, पानी, नल, खड़ंजे इन सब की व्यवस्था करना आपके जिम्मेदारी है गाउंवालों को सच्छिता की ओर लेके जाना ये आपके जिम्मेदारी है प्रधान मंत्री और मुख्य मंत्री योजनाओं के बारे में गाउवालों को बताना ये आपके जिम्मेदारी है ताकि गाउव के लोग उसका फायदा उठा सके उसका लाब उठा सके बुजरगों की पैंशन आती है लेकिन वो पैंशन कहा जा रही है किसी को कुछ भी नहीं पता गाउव में फ्री सौचालाई बनाने के लिए प्रधान मंत्री योजना से पैसा आता है कितने सौचालाई बनाये आपने और सिर्फ यही नहीं ऐसी कई सारी योजनाएं, कई सारी बातें हैं, जो केंजर और राज्य सरकार लोगों को देती हैं, पर आप, आप लोगों से बीच में ही खा जाते हैं, प्रधान जी, आप ये सारे काम करा दीची, वरना मैं ये सारी बातें इन लोगों को बता दू, बताओगी, वह हमें बता विकास भाई, विकास भाई, विकास भाई, विकास भाई, अरे के आप अता गी, क्यों हाँ आप रहा है, अरे भापी परधान तो उलजगी, परधान जी ते, हो गया नास, प्रधान जी मैं नहीं चाहते कि मुझे आपके खिलाफ कोई कारवाही करानी बड़े मैं तो बस यह चाहती हूँ कि आप सारे काम करा दीजी तो आप ही हमारी लेक अच्छे प्रधान और अच्छे इंसान हो जाएंगे नमस्कार प्रधान जी वो वो देख ले भाई विकास मरे गाव में तेरी बव हमारी बेजती करके गई पर हम कुछ नहीं बोले क्योंकि हम तेरी और तेरे बाप की बहुत इच्छत करें हाँ मैं जानू प्रधान जी मैं ऐसे समझा दूँआ या थारते माफी मांग लगी रे, माफन बांग लगी महाराशे तुम आपती मांग आना चाहए प्रधान जी से मापती मांग आना चाहए भध तेरी भाव तो मैं के कहा रहा था था आउ अक मैं गानू मैं कौन सी तौप सम्हाल रहूं मैं उसे समझा दूँआ ए अम कौन सा ना वीद होई है तू है? बीज, मा जी मैं तो प्रधान जी को गाउं की कुछ समस्याओं के बारे में बताने गई थी तू प्रधान के हैं क्यों गई थी? जब हम तेरे कहने ते जा रहे थे तो आप जातो रहे थे पर आप उन्हें कुछ बोलने के बजाए उनकी शराब पीके मुझसे जुट बोलने लगे कि सड़क बन गई है और नल भी ठीक हो गए है अरे हो जांगे तो एक दिन में हो आएं के? हाँ एक दिन में नहीं होते लेकिन अगर काम शरू किया जाए तो तो हो सकते हैं वो तो पैसे खा के बैठे हैं किसी को तो फ्रुरुआत करने ही पड़ेगी ठीक है मैं नहीं जाओंगे लेकिन आप जाएंगे पर आपकी जाने से होगा क्या? वो आपको दारू पिला देंगे बात वहीं खत्म आज के बाद आप दारू नहीं पीएंगे ध्यान लखेगा आप बैठी में आपके लिए नाष्टा लगाते हूँ हाँ, भूक उड़ा के तू खुआओगी पराम्ठे दुस्मनी करवा दे सबते हमारी और सुनो, कल आप मेरे साथ ब्लॉक चलेंगे ब्लॉक? वहां क्यूँ? वो आठी यही लगवानी है आठी? आठी क्यूँ? उससे पता चल जाएगा कि कितने पैसे आये हैं और गाओं में कितने काम हुए हैं किसी के कोई धारा पारा तो न लग जागी? अरे नाना कोई धारा नहीं लग रही बस जानकारी मिल जाएगे ब्लॉकी जाना आना? ठाने तो न जाना ना? हाँ हाँ ब्लॉकी जाना है देख मैं तुझे फेर समझा रहा हूँ तु मान जा मतना बेर बंधवाव है यही डर तो भष्टचार की जड़ है आप आईए हम अपने गाओं की भले के लिए काम कर रहे हैं चली सहाब है अंदर चली सर नमस्कार जी नमस्कार कहिए सर मेरा नाम कीरन है मैं खेड़ी गाओं से आई हूँ सर यह मेरे RTI के अप्लिकेशन है मुझे इन विंदोव पर आपका ध्यान चाहिए बैठिये न बैठिये न कुर्सी मज़ता हो में नहीं सर थैंक्यू थैंक्यू सो मच यह RTI क्यों लगवा रहे हैं आप क्यों सर आटिया लगवा नहीं सकते क्या हाँ हाँ आपका पुरा अधिकार है हीख है मैं इसको आगे भेज दूगा और इसके पूरी जानकारी मिल जाएगी आपको थोरा समय लगेगा सर मुझे एक रिसीविंग कॉपी दे दीजे हाँ हाँ मैं दे रहा हूँ भै दे रहा हूँ यह लीजिए थैंकिय सर इट्स ओके अच्छा सर नमस्कार नमस्कार रुको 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 एक बार यह हो गया माता जी क्या हुआ माता जी इस भुड़िया को मुध भी तो नहीं आती मारे छट्टी पे जरी रहे अपने बड़ों से ऐसे बात करती हैं आप तू मस्काराओं में बड़ों से कैसे बात करनी है सारा गाउं जाने के तो कैसी है ये सास है आपकी और सास मा होती है ये कौन है तो हमें मस्तम जाओ सारे गाउं में तो मुझोरी करती पिर है फर्दान देट तो न बक्सा न और आप अंदर छिपकर तमाशा देख रहे हैं मा के बेज़ती होता देख रहे हैं शर्मानी चाहिए आपको सर्मीने क्यों आवे शर्माने तुझे आपने काम देख माबाप और वरिष्ट नागरिकों के लिए अधिनियम 2007 के पहत कानून है कहो तो आपको धरे भी बताओ जल मा चल गितर चल या के कर रही है गित्ती है बेटी चल चलो माजी बित्ते चलो चले अब आप चलो मैं जरा स्कूल जाकर आती क्यों अभी स्कूल वाड़ों की के गलती है आप चलो तो मैं बस अभी आ रही हूँ रा कोण आई थी अरे कोई आउरत आई थी आपके गोंसे प्रधान जी प्रधान जी आटी आई लगाने वाले का नाम गुप्त रखा जाता है जब तकून की मर्जी ना हो इसका सीधा स्यामतलब है आपका सारा काला चिठा खुल जाएगा अच्छा इससे बचने का के उपाए है पैसा उपर से नीचे तक सभी को पैसा खिलाना परेगा तब जाखे बाद बनेगी पैसा? पैसा कोड़ देगा? आप देंगे? मैं? आच्छा जी इतने घोटा ले हुए उच में तो सभी से दारते तो मैं आखिलना पैसे क्यों दूँ? ये कोई बात हुई? ये हमारे हाथ की बात नहीं है अब तो पैसा खर्च करना परेगा रिपोर्ट भुमाकर बनवानी परेगी तब बात बनेगी ठीक है? पैसे का तो मैं जुगाड करता हूँ आप अपना तो काम करो उसमें कोई कमी न रह जा ठीक है प्रधान जी अरे इस व्यकाश की बहुर है तो नाक में दम कर रखा प्रधान जी नया बखेड़ा ख़ड़ा कर ब्यके का इलाज करो वह अन्ना बात बिगड़ जागी अरे इसे पता नी प्रधान क्या चीज होती है जिसे बसाते हैं तो बसाते हैं अजी से उजाडते हैं तो उजाड़ी देते हैं नमस्कार नमस्कार प्रश्पल साब बड़े घबराएवे लग रहे हो हाँ जी प्रधान जी काम से एक और था इकती स्कूल में मुझे तो वह आफ़क लग रही है अरे तो क्या हुआ मुझे तो अब उसके कहने सी डल लग रहा है घबराएव मत प्रश्पल साब मैं बैठा हूना इस आपस से तो आप ही बचा सकते हो प्रधान जी प्रश्पल साब उस उरत को तो मैं वहाल करूंगा कि वह जीवल में सब कुछ काम करेगी पर किसी की कपलेंट निकलेगी गवराव मत अरे आटी पाटी के चीज़ हो बाई पता तो मुझे भी ना है पर जरूर कोई खतरनाग चीज़ है हाँ या बात तो सही है परधान, अधिकारी, प्रिंसिपल सभी भागे भागे फिर रहे सभी के दस्त लगा रखे पता ना यू बाव किस गड़ी में मारे गाम माई है जिस दिन सा ये सब किरावान रखे पर इसका किसी से कुछने भी रड़ता भी रड़ता? उसने हिम्मत ना किसी मित्तू कहने की इतनी धारा जाने वो अब पता ना कौन सा नहीं आत्याल लाई है आटी फाटी क्या है यो तम देखते जहियो अगर या भाव इस गाम में दो-चार साल रहेगी तो सभी के फास सी लागेगी ना ना यू बात ना है पर इसका इलाज के है? इलाज, उससे तो परदान जासे बागे फिरा है हम के चीज़ यह है? चिनाल आले वा चिनाल उसका कुछ पता नहीं वकट किसका गेट खुड़ खुड़ा दे हाँ बई के बात है आप की चिथ्थी है जी? है? अरे देखें महारे वारंड फारंड तो ना आगे है आप क्या आत मैं जी खोल का देख लो हाँ देख लेंगे कोई डर लग रहा के क्या है ये? अरे तुम्हारी कोई रिपोर्ट पिपोर्ट तो ना करिया है? अरे? ये तो आटी आई का रिप्लाय आया है आर्टी का रिपाई? हाँ आर्टी आई जो हम पिछले मैंने लगा कर आये थे अब आर्टी लगाओगी तो ऐसे रिपाई आऊंगे अब के होगा? अब? अब मैं इसे लेके प्रधान जी के पास जाऊंगी उनको इसे दिखाऊंगी तो देख तो प्रधान जी के यहनी जाऊगी तो नहीं बड़ा कराथा हाँ मैंने बड़ा किया था अगर आप जाएंगे तो फिर मैंने जाऊंगी हाँ हाँ मैं जाऊंगा तो चल अब तुई देखले भाई विकास हम थारा कितना भावा चाम है अगर तेरी बवु हमारी complaint करती भी रहे देख ले भाई यो तो लेने का देना अगर तेरी बवु हमारी complaint करती भी रहेगी तो बचाओ मैं कुछ ना कुछ तो हमें भी करना पड़ेगा तम ऐसा कैसे कह रहे हो परदान जी कि मैं आग गे ते ऐसी नोबती नहीं आण दू नोबत? अरे नोबत तो आचुकी युक के कह रहे हो तम ऐसे कैसे आजगी? अरे यह तो यह आगी अरे तू यहां क्यों आई यह जिब मैं आगया था? मैं जानती थी जिस काम मैं आपको भेज रही हूँ न गाओं में खड़ंजे बिच चुके हैं स्ट्रिट लेड लग चुके है और व्रिद्धा पेंचन भी आचुके है 37 लोगों की पर गाओं में तो कुछ हुआ ही नहीं इतना ही नहीं आप कई घरों में सौचाले भी बनवा चुके हैं कहां हैं वो सौचाले भाई विकास यू सारा पैसा में गाओं की बलाई के लिए तो लगाऊ हूँ और कौण से मेरी कमाई है जो कहीं जमें लगाऊंगा हाँ सही कह रहे हैं परधान जी बात कुछ आदे ना बढ़ावे चला भाई इसी मठारी मारी बढाई है इसता पूछ ले यू केचा आबे मैं इसे दे दुआ इसकी मूँ दिखाई का सगुन हो जागा देख बना तुझे और केचे ही है परधान जी ने कितनी बड़ी बात कह दी सच मुच प्रधान जी ने बहुत बड़ी बात कह दी प्रधान जी आप किरन को रिश्वत देना चाहते हैं बहु इसमें रिश्वत की बात कह से आगी तुम हमारी बहु है हम तुझे कुछ दे में इसके बदले में तुम हमारी छोटे मोटी बात को नजर अंदाज कर दिये चोटी मोटी बात बता रहे हैं आप इसे पूरे गाउं के विकास का पैसा खाए बैठे हैं आप मैं कहतो रहा हूं गहूं मेरा का यह सब सुछ ठा रहा ही तो है तुम बोलने तो सही प्रधान जी मुझे रिश्वत देने की कोशिश मत कीजिए वरना मैं वो हूं जो इस बात की भी शिक्याद कर सकती हूं और हां गाउं के विकास का जितना भी पैसा आप खाए बैठे हैं ना वो निकालिये और गाउं के विकास में लगाई है इसी में आपकी और हमारी भलाई है विकास, ले जानी से यहां से, जाने मंत्री मत बने, हम चुपा करें, इसका मतलब एच्टे पे चड़ती जा रही है, ला कर रहा मैं कुछ भी जा, तेरे जोहुताओं कर ली है अच्छा जी, राम राम तुम करो प्रदान जी, राम तमाम कर दू, उसका काम इतनी आसानी से तमाम होने वाला नहीं है, वहां मोरत नहीं है, बिजली का नंगा तार है, अभी तो इससे बच जाओ, इसे में गनीमत है, तो फिर हम के करें, आंत रहो, टेम आने पे मैं बता दूगा, के करना है सुनो, सुना, वो, कल आप मेरे साथ, डियम कारेले चलेंगे, डियम कारेले क्यों, वो, मुझे आटी आई के रिपोर्ट जमा करके आनी है, ताकि कारवाई हो सके, देख ना तो मैं जारार, ना जाओगी तू, मैं क्यों ना जाओ, मैंने आटी आई इसले नहीं लगाई, कि अच्छी बात है, क्या बुरी बात है, मुझे अच्छे से पता है, आप मेरे साथ चलेंगे या नहीं, ना मैंना जारा, ठीक है, मैं ही चली जाओगी, तेरी समझ में क्यों नहीं आती है, कोई बहुत, समझ में आपके क्यों नहीं आता, ये काम हमारे घर के काम से भी जादा जरूरी है, अगर आपको नहीं जाना तो कोई बात नहीं, मैं खुद चली जाओंगी आरा तू तो पागद होगी, जा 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 जाना है साब मेरी घरवाली को मेरा बटा भाई लिए बैठा साब उसे दिवादो में बटा परिशान हो साब साब बहुत परिशान है, इसका काम जरूर करा दो साब ना तो कोई दरोगा सुन रहा, ना छोटा पुलीस वाला सुन रहा कोई ठाना के जाड़ी सारी देगे देख देख रहा हूँ साब, ठील समयचे साब, भील साब, बस करा दो इस काम को बिल्कुल आप जाए, बिल्कुल चिंता मत कीजे ठीक है साब जी गुड आफ्टरनून, बैठिये थैंक यू बताइए, क्या बात है सार, ये मैने आटिया ही लगाई थी ये उसका जवाब आया है बताइए, आप क्या चाहती है सार, मैं निस्पक्ष जात चाहती हूँ ठीक है, मैं कराता हूँ थैंक यू सार, नमस्कार सार जी जी, नेक्स्ट बताओ, ना रोड की वेवस्था है कुछ भी नहीं, ना खड़नजे जी, पिया है कौन सा गर है? यह वालाय जी, यह है करें नेवी जी का गर गर पे है कोई क्या? जी कहिए आपने जो कम्लाइन किया था, उसका जांच के लिए हम आया है अच्छा, ची आईए ना आप ही चलिए और हमें दिगाते जाईएगा तो कैसे रहेगा? बिल्कुल सही रहेगा, आईए सर तर देखे, नाली की कोई वैवस्था नहीं है, पानी कैसे बहरा है, देखे यह देखे, लिख लीची है सर यह देखे, यह स्कूल का नाल है, कब से खराब है कुछ नहीं पता और बच्चों को पानी पीने के लिए पड़ोसियों के घर जाना पडता है नोट करो आईए यह देखे नोट करो सर यह देखे, इधर से लेकर के इधर तक सब लोग कट्या डाल कर बिजली जलाते है नोट करो और इधर तरकारी सौचाले होना चाहिए था, लेकिन है नहीं यह देखे, नाली की कोई वरस्था नहीं है पानी ऐसा ही जा रहा है और गंदगी कितनी बढ़ती जा रही है सर आप इंसे पूछ लीजे आपका गर में सरकारी सौचाले है क्या साही लेटन तब परदान खा गया हम तब अपने पास से बना रहे है नोट करो और कोई सौइदा हमारे कुछ नहीं है ओके आईए सर ये देखिए इस गली में आज तक एक भी इट तक नहीं लगे है आईए परदान जी क्या हो रहे है कोई काम आम तो होई नहीं रहे काम करा रहे हैं साब कुछ नहीं हो रहे है मैंने सारे गाम गुंगाम के देख लिया अजी आप आईए मैं बताता हूँ जो बता रहा है आप मुझे यहां बताईए अजी आप आईए तो साही आप जाके सुनिये इनका जी सर आप बताईए क्या आपका जानगारी है मुझा कोई जानका रही नहीं मेरे पेट में तो गुड़ गुड़ हो रही है मैं तो लेटिन करने जानगा चिकटरी साब जितना पैसा चाहिए मुझे बताओ ये मामला ये लिप्टाओ कैसी बात कर रहे हो प्रदान जी ये बहु आपके गौकी है और आप इन्हें अच्छी तरह से जानते होंगे ये तो जिले के सभी अधकारिएं को हिलाया हुआ है और सब को पता है कि गौण के पिकासकारियों की जाच करा रही है मुझे तो डर है कि कहीं ये बात मीडिया में ना चली जाए कोई तो रास्ता होगा चारे रास्ते तो आप खुद बंद करे बैठे है आखरी राष्ता तो यही औरत है यदी मान जाए तो चलो अच्छा बात होगे हैं? हाँ जी चले आप फिर जी हम जलदी इस पे दिसीयन लएगा और आपको इन फॉन्टरेजगा थारण तो जाए हमें जाने की जादत टीजे ठीक है सर, हम जल्दी इस पर decision लेगा और आपको inform करेगा जी सर, मैं तो बस यही चाहती हूँ कि सरकार से जो भी पैसा आता है वो गाउं के विकास में लग जाए बस बिल्कुल लगेगा, नमस्कार, दन्योगा, नमस्कार प्रदान जी ओ, के हो रहा है कुछा मैं भी तो बताओ भाईयो, मैं जो इस गाउं की सेवा कर रहा हूँ उसमें ये ओरत बाधा डालना चाहती है मुझे लगता है आपके गाउं के पैसे में से ये कुछ हिस्सा खाना चाहती है पर मैं इसे एक फूटी कोड़ी भी नहीं देने वाना मैं आपको इश्वास दिलाता हूँ के आपके गाउं का पैसा आपके गाउं में खर्चोगा चाहा इसके लिए मुझे जेल जाना पड़ जा अगर इसकी चली तो ये सारे गाउं को बनवा सकती है तुम लोग चूड़िया पहलो एक ओरत तुम्हारे पे नहीं समझा लिजाती परदान जी हम आपके साथ है आप चिंता मत करो भाईयो मेरा जो होगा सो होगा पर यो थारा जीना मुश्किल कर देगी एक एक पैसे का हिजाब देड़ अपड़ेगा तुम्हें यहां तक कि तुम पर हाउस टैक्स लग जाएगा जमीन टैक्स लग जाएगा और जो तुम्हारे पास पैसा है उस पर भी टैक्स लग जाएगा और इसे देखा देख तुम्हारे घर की ओरते सब भाल लिकड़ जागी और तुम्हारे सर पे चड़के चबड़ चबड़ करेगी और तु रोटी पना करो के रोटी चलो भी आज इसे देखनगे रोड़ा फारी बहु है उसे भगाओ यहां से नहीं तो हम तुम्हारे उक्कोपणी गेर देंगे हा अँ हा परतास्थी गरेंगे सब हम हम जो भचना गहरा तो महाई शिर पठ ठीकी के आए मैरे बात तो सुनोगो अजो मेरे मेरे बात सुनोगा क्या बात है? बैट तम मुझा एक बात बताओ गिसी के घर के बाहरा के यह कहना के तम अपनी ऐखा दो अच्छी बात बात बतना बढ़िया बात है अज़े गाम क्या नुकसान कर लही है? यह होताओ आज़े रंटन रंड़ी बा आप बादधर रखे दिखाओ विकास गाँआँं के सामने आरा, तु पस्ता रवागा इशना परानाम बुर्वत्ना बढे रहा था तुमें हाँ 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 हां हाँ हम भुकत रिंगे तम जाओ हन थै तो जा रहे हैं पर पंजात करेता वोक का पनी के रहेंगे गेरती हो जो एकुछ केरना हैं!! जाओ अन्तै!! और यह पर दो आपका उन्राइब को अपने गवार केसा रुखका मचरा रुखका नारे लगरे नेता बहुने आईये ना तु तो रोला तो बहुते है हो गई थोड़ा बोत रोज अब बगवान हमें तो कैसी बहु दे दी यू अम तो इससे दुखी हो लिए मारी तो कटगी जैसे तैसे मुझे तो भय तेरी चिंता हो रही है तेरी कैसे कटेगी इसकी गयल मेरी कैसे कटेगी मैं रहू इसकी गयल एक मिनट भी अब हाँ समझे न अरे भरी पंचात में लोग मेरा मजाग उड़ा रहे हैं और आज आज तो महारे मूप ठुकन की ने हमारे गेट तक आगे लोग है भोष बेज जती हुई है आज मारी सब के बुरे बनवा दिये हम है सब के बुरे बनवा दिये सारा गाउं विरोध कर रहा इसका गाउं की वही लोग मेरा विरोध कर रहे हैं जिनको फ्री की खाने की आदत पड़ी हुई है अरे खा रहे है तो खान दे तरे बाप का खा रहे है कि तरी पे की जोर पड़ रहा है सब ऐसे ही सोचते है कोई भी गलत कारियों का विरोध नहीं करता तभी तो देश में इतना ग्रश्चाचार दूर करना ही है कि इस गाम में बिल्कुल अगर मेरे सामने ग्रश्चाचार होगा तो मैं नहीं होने दूंगी यह तु मानजा जैसे सवरेरा ऐसे रह ले तू क्यों मारा पजीता करवा रही है लेकिन माजी किसी ना किसी को इसके लिए कदम तो उठाने ही पड़ेंगे अरे जिसे उठाना होगा उठालेगा तू नहीं उठाओगी मैं सब देखके आग बंद करके अपना जीवन नहीं जी सकते तुरे दो थोबड़े बमार वह जब तो जीएँगी ये जोश ये ताकत काश आपने गाउं के भले के लिए लगाई होती तो इसका सही इस्तेमाल हो जाता अरे बश्वनो तुम लगो मैं इसके बाप को फॉन करता हूं बुलाता हूं वाफी रुखो बड़ा सोर गली में के बात हैं अरे विकास की भोग पिछे पढ़ लए हैं सब लोग क्यों अरे उसने पृदान की छिकात कर दी थी पृदान पुरे गाउं को भण का रहा हूं ओ तो बड़ी अच्छी थी पिचारी इतने बुरे क्यों हैं लोग तो संदी जी क्या बात थी? आज अचानक क्यों बुलाया मुझे? कैसे कहूं? कहते मैं भी सरम लगें मुझे. ना कहूं, तू बताओं कैसे? कोई बात नी, ऐसी कोई बात नी, जो बात हो मुझे बताओं. ये ना बताओं मैं बताओंगे, अपनी छोरु को पड़ा गर ले जाओ, हमाना चाहिए यो. गर ले जाओं? ऐसी कोई बात तो हो? सारे में भाग की फिरे जाओं, तपाओं गर में नी रुखता. क्यों यू गर का काम नी करती क्या? अजी काम तो यू बहुत करे, और इतना के हम सोच भी नी सकते. या थारी फेर इज़्जट नी करती यू? अजी क्या बात कर रहे हो? इज़्जट तो ऐसी करे है, के मुकाबला नहीं इसका? तो फेर इसका चाल चलन गलत है? ना, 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 चाल चलन में कोई कमी नी या. फिर इसको कोई ऐसी बीमारी है क्या? कोई बीमार नी? देख लो, ठीक ठाख़़ी है. तो मुझे बताओ ना, क्या बात है फिर? बात यू हो है, सारे में भाग की फिरे जा, इसका पाउं गर में नी रुखता. बिट्टा, तु गाम में क्यों भाग की फिरे ऐसा है? पिता जी, पूझोया का प्रधान है ना, उसने सारी योजना का पैसा खा रखा है. तो बस मैंने उसकी आटिया ही लगा दी, और जान शुरू होगी. तो सम्धन जी समतो कोई ऐसी बात भी ना है बुराई की? मैंने से कोई ना कोई ने बहका देता है, और ये उसकी हां में हां मिला देता है. मैं तो बाव अड़ा हूँ जो कोई भी भगा लेगा, एक याई अकल बंद पैदा हूई है धर्ती पर. देखो जी मैं एक बात बताना चाहता हूँ आपको, और यहाबात मन ने सगाएगे टाइम भी कही थी. मेरी लड़की मेरा अभिमान है, इसने गर्व से मेरा सिर उच्चा किया हमेशा, और फेर भी यह दी कोई गलती हो, बेशक इसकी गर्दन काट देना, मैं इसे देखने तक नहीं आँगा. लेकिन कुछ बाते इसके स्वभाव में हैं, ये घरेलू हिंसा और भ्रष्टाचार होते हुए नहीं देख सकती. तो इसे ही दूर करने के सारे भ्रष्टाचार. देखो जी, अगर ये जिम्मेदारी सब निभाने लग जाएं, तो एक दिन आएगा हमारे समाज में ये भीमारी नहीं बचेगी. बैयू तो इसका भी बाप है, चले हम तो हमारे बसकी नाज की सुनने. इस औरत का कुछ करो, प्रधान जी. आप तो फशे ही हो, आपके साथ हम भी. वा, तो हमें मरवा के छोड़ेगी. मैंने कहता न, ठेके दार, वो सेरनी है, सेरनी. हम तो परिशान हैं. और आप तारिफ करते जा रहो इसकी, करना क्या है ये देखो. अरे, सेरनी का क्या किया जाता है? सेरनी का तो सिकार ही किया जाता है. काडू, तु ऐसा कर, पहले जाके पैंसन बटवा दे. और जितने नले न, उन्हें सब कुछ ठीक करवा दे. जो भी खरंजे और रंजे टूटे पड़े, उन्हें में मिट्टी विट्टी टलवा के, पिपेर करवा दे. सब्सक्राइब करवा दे. पुर्दान जी पैंसन बटवा रहे हैं? लो अपने नाम कागे साइन करो. बस ऐसे ही करो. आदार काड पुर्दान जी की बैटर के पहुंचा दी हो. ठीक है जी राम राम. और घर में सब ठीक है? बस बड़ी है. गीपग भाई मेरी माँ देखी के कहीं. क्यों क्या बात होगी? अरे प्रदान के है काग जमाओ लाग रहे हैं पैंसन के. और कोई पैंसन पैंसन ने मिलने के, उस भोग के कहने से बड़ी पैंसन मिल रही होगी तमा. अरे नहीं भाई मिल भी सके हैं. अरे मेरी माँ बता दो कहा हैं? अरे रामफल के गेर में बेटी उसकी बहु गेला. यू लेगा पैंसन. सर ये नीली केडी का रिपोर्ट है, बिल्कुल तयार है. बैचिये. क्या आप वहाँ गए थे? बिल्कुल गया था जी. सारा चीज को पता किया. जी. वहाँ कुछ नहीं हो सर. आपने पूरा गाउं को जाके ग्राउंड पर देखा? बिल्कुल देखा जी. गुट. वेरी गुट. तो आप क्या सोचते हैं? हमें करवाई करनी चाहिए? बिल्कुल जी. जिरूर करना चीज. ठीक है. माजीदे को तुम किरन की बुराए कर रही? आज उसी की वज़े से पिल्सर मिल ले ये तुमें. हाँ बहु तो बहुत अच्छा कह रही है. मैं तो विकास की बहु को बहुत बेकार समझे थी. उसने तो बहुत अच्छा काम किया. ये बात तो ठीक कह रही है. विकास की बहु की वज़े सामा तो पैंसन पहली बार मिली. ये कह रहे हो ये पैंसन सारी प्रजान की जेम मजा रही थी. क्या सोच रहे हो? क्या बात? आज बात भी नहीं कर रहे? बस सूना ही है क्या? मेरा तो अभी सूने का मन नहीं है. तू के सोच रही है? तेरा ऐसा करने ते मैं बदल जाऊँगा? मुझे तेरे ते तलाक ची है बस. वो तो मैं नहीं दूँगी. उसके बदले कुछ और लेना है तो. बोले लो. पर मुझे तो लेना है. आपको पता है? तलाक एक की मर्जी से नहीं होता. उसके लिए दोनों की मर्जी होना जरूरी है. मैं तकडा सा वकील करूँआ. तकडा सा वहाँ कोई कुछ्टी थोड़ी करनी होती है. अरे बड़ा वकील करूँआ. बड़ा वकील भी बिना कारण तलाक दिलवानी सकता. अच्छा. और आपकी सोच भी मतले ना कि मैं आपको तलाक दूँगी. क्योंकि मैं एक हिंदुस्तानी नारी हूँ. जो अपनी पती को छोड़ने ही सकती. और आपकी जानकारी के लिए आपको पता दू. मैं आपको बहुत प्यार करती हूँ. ए भगवान, इस तक कैसे चुटकारा में लगया तो बड़ी खतरनाक है. एक जरूरी सूचना. अगर मेरे बुद्धु पती को थोड़ी बहुत प्यार की जरूरत है, तो वो पास में लेटी हूँ अपनी पत्नी से संपर करें. सूचना समाप. सकति की जरूरी से स्थाटर सक्वाख बाहिए रहां है. सुचना समाप बाहिए लाहिए, अपना प्यार की जरूरू को भीए स्थाटर में का की जरूरूरूरूर। पतानी साहब सुगा से कहां लापते हैं और ना फोन लग रहा है काडू तू उस पर नजर रखिये वो डीम के ओफिस जरूर जाएगी ठीक है जी टिल्लू तू विकास बुला जा बुला के जी परदान जी हुझ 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 पताने जा दावेर नहां चले गए याजी, इनका फोन भी बंद है चलो मैं खुद ही चले जाती है राम राम परदान जी राम राम भाई आविकास बैट परदान जी मुझे बुला रहे थे के बात थी? अरे ऐसी बात इहां ना हुआ करते आप तरह भाई विकास तु अपनी बहुत से चुटकारा चाव है न? हाँ जी हाँ जी चुटकारा तो दिलवा दूँगा पर सोच ले मैं जो कहूँगा वो बोलना पड़ेगा हाँ जी बिल्कुल जो तम कहोगे वो हम बोल दूआ तम चिंता मत करो तम तो कितने बड़िया आदमी हो जो इतना सब कुछ हो गया फिर भी तम हमारा साथ दे रहे हो वाई विकास मैं तो गवाँ का बहला करना चाओं ये ले एहें इतने पैसे परदान जी विकास तु हमारा खास आदमी है और तेरा ख्याल करना तो हमारा फरज है अच्छा परदान जी रुक इतने पैसे याशा ना ले जाकते हैं लें इहें इसमेला पेट के लेजाई ये हाँ ठीके ठीके परदान जी ये गया साथ परदान जी वो तो चली गई अब तमारा काम है पुलिस से तो मैंने पूरी सेटिंग कर दिये गुड़, गुड़, कॉंग्रेचुलेशन्स, आपकी इस हिम्मत की वज़े से ही इस भरस्टाचार का फुलासा हुआ है ठैंक सर, तो मैं समझो कुछ कारवई होगी? जी, डेफिनिटली, जब तक आप घर पहुचेंगी, कुछ न कुछ कारवाई अवश्य हो जाएगी ठैंक यू सर, ठैंक यू सो मच सर मैं तो बस यही चाहती हों कि गाउं के विकास का जो भी पैसा है वो सिर्फ गाउं के विकास में लगे बस जरूर लगेगा, जब तक आप जैसे लोग हैं लगना ही चाहिए अवश्य लगेगा ठैंक यू सर, अच्छे सर, नमस्कार मा, मा, अरी कहां गई तू, अरे कैसे रुख के दे रहां, ये बात होगी, ले मोज कर, इतने पैसे, अरे इतने पैसे कौन सा आगे तेर पर, मा तू कुछ पुछे मत, बस ये रख ले तू, आज तो हमें साब समिस्याओं से चुटकारा मिल जागा, भाया मैं तेरे बात अरे ये पैसे परधान जी ने दिये है, और कहिए मोज कर, तेरी जो भी समस्या होगी, उनतर तुझे मैं चुटकारा दिलाऊंगा, और तेरी बहुते भी चुटकारा दिलाऊंगा, बस जो मैं कहां तू वो करता जाएगे, अच्छिया, बहुसे भी चुटकारा दिवाए मुछ भी कहा हूँ, पर्धान है बड़ा भला आदमी है मा मैं कहा हूँता ना महारा पर्धान बड़ा दिल्दार आदमी है बेशरम हो तो बेशरम अरे कहीं काला मुझ करके डूम बढ़ो पतानी कौन से जन्मों के अच्छे कर्मों से ऐसी देवी के इस घर में कदम पड़े थे करोड़ों में कोई भाग के साथ यह होता है जिसके घर में ऐसी बहु या बेटी हो देवी थी वह देवी अरे तुम्हे तो भगवान नरग में भी जगे नहीं देगा और मुझे मुझे शरम आ लिए कि मैं इस घर का बड़ा हूँ तुम्हें नहीं पता पर मैं एक अनुहनी के आठ सुन रहा हूँ मुझे नहीं लगता यह उस देवी के कदम यह घर में दुबारा पड़ेंगे ए भगवान यह ना दिल क्यों बैठा जा रहा है एसा क्या होने जा रहा है क्या होने जा रहा है क्या बच्तमीज है यह कौन हो तुम लोग अरे कहा लेके जा रहे हो छोड़ो मुझे मैंने कहा छोड़ो अपजे छोड़ो अन्ने तिरे तक कवाता ना कुछ भी ले ले पर मेरे तक पंगा मतले पर तू नहीं माननी वतंग जब जादे उची उडाल भरने लगती है ना तो समझो या तो वो टूड जाती है या कट जाती है खतम करता रहे इसे सर्दान जी इसको तर्मारी मजरती कुछ मुटा मुवी देतो अच्छा तो ये बात है करो जो थारे मन में बस जिन्दा मत छोड़ देना वरना ये हमें नहीं छोड़ेगी बहुत ख़दरनाक है खाल घाल लूए यु लुए करो अजी से तो जो उनाँ क्यूश कर दोई गिएफर एंपफर आट कर दो, इंपर इंपर नंपरेंगे अंपरें अजस अन्मेशेते हैं हुआ हुआ एह प्याँ हुआ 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 एह प्युश स्लिए झाल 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 परतान ये कोई अबला नहीं है और नहीं आज ये अकेली है आज इसका पती इसके साथ है इसका परिवार इसके साथ है झाल झाल अ्रीय गासरे हाँ हो आ सकता है अासरे अासरे को अ कि आना... अासरे अासरे हाँ इनान Алव diff despite WILL रिफो बयोड़़र बयोड़र बयोड़र बयोड़! बच पेटे बच बहुत सर्जा मिल गीज़ अरी जो हरी के दर्द में कामा आज भी अक्यला नहीं चूटता है कर लुकर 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 काण उनको हाथ में बचलो करण कान नमों की बचते अजर की फाल आपने पास लगी है अब तरह दी ओ प्रोश जगह आप नहीं जेल है करण दोबे जिताबर घ्रावर्ण दोबे जिताबर घ्रावर्ण आपने है सबसे पहले में धन्यवाद करना चाहूंगे हमारे जिलादी लादी जादी जिन्होंने मुझे इस काबिसा में इस सम्मान की काबिसा में जिन्होंने इस शुक्कारी में मेरा सार्दिय और मुझे विश्वास चता है और मैं धन्यवाद देना चाहूं कि इन्होंने मेरी बारी बाराउचा घंजा भले लीवड़ा समय लगाँ ये सम्मान है इन पूरे गाउं का, ये सम्मान है उन मातम पिता का, जिन्होंने मुझे ऐसा आनाता, ये सम्मान है मेरे साथ सबुगा, जिनकी मैं बभू और ये सम्मान है उनका, जो इन सब के पीछे खड़े, जिनके बिना ये सम्मान ही नहीं, जिन्होंने इन सब बातों से मेरे अंचान होते हुए, ना चाहते हुए, मेरा साथ दिया, और मेरी इज़त, मेरे जीवत, दोनों को बचा है, और वो है मेरे पती पती, श्री विकार जी, मैं चहातियों के आप भी यहां पर आए, क्योंकि आपके बिना यह सम्मान अज्रूरा है. क्योंकि आपके बिना यह सम्मान अज्रूरा हुए, और मेरे जीवत, दोनोंकि आपके बिना यह सम्मान अज्रूरा हुए, और मेरे जीवत, दोनोंकि आपके बिना यह सम्मान अज्रूरा हुए, और मेरे जीवत, दोनोंकि आपके बिना यह सम्मान अज्रूरा हुए, और मेर और अंत में मैं बस यही कहना चाहती हूँ बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ इस देश के संस्कारों को पुना जिवित कर एक बार फिर से इस देश को विश्वमें धर्म गुरु बनाए नमस्का अपनी ननद संग मेल के गंगा जम नासी फिर सब रिष्टों को दिल से निभाओ औरे सखेरी वारी जाओ औरे सखेरी लग गई लाज पिया की मेरे मन में सैया की मेरे मन में वारी वारी जाओ बड़े से घर में मैं तो बड़के बिटी आसी हेरी मिल जुल करके खुश हाली लाओ री सकी बड़aty जुश हुआ री